हे सूरज भगवान, आपने भी कसम ही खा रखी है, जब तक बीस बीस को निपटा नहीं दोगे ऐसी ठंडी में, जब तक बाहर नहीं आओगे। हे भगवान, बहुत ठंडी है, करे तो क्या करे बेचारा किसान, घर बैठे गुजारा नहीं और बाहर ऐसी ठंडी। अरे कहाँ रह गई दोनों की दोनों, एक गिलास पानी ला के दे दो। बड़ी वाली सोच रही होगी कि छोटी वाली दे और छोटी वाली सोच रही होगी कि बड़ी वाली दे। बताओ, दो दो बहुएं होना भी पाप है। लीजिए मम्मी जी पानी। पानी वानी तो ठीक है, लेकिन तू बता, तू आज खेत क्यों नहीं आई? रोज तो, तो आ जाती थी। वो क्या है ना माँ जी, आज मेरा पेट दुख रहा था इसलिए नहीं आई। आजकल तेरा पेट कुछ ज्यादा नहीं दुखने लग गया? हर चौथे दिन देखो तो तेरा पेट दुखने लग जाता है। सब समझ में आ रही है मुझे तुम्हारी नौटंकी, तुम्हारी सास हूँ। वहाँ पर मूंगी पड़े हुए हैं बोने के लिए और आम के पेड़ भी है, ये नहीं कि आम ताकू, जैसे ही आम पकेंगे तो भागी भागी चली आएगी आम खाने। वो बोलेगी मैं जाऊंगी तो वो बोलेगी मैं जाऊंगी। अभी पके नहीं है ना तो किसी को सूझ नहीं पड़ रही वहां जाने की। थोड़ा मूंग उड़द मिल जाएगा तो थोड़ा खर्चा कम होएगा ऐसी ठंडी में। लेकिन तुम दोनों का निकलने का मन ही नहीं करता। हाँ माँ जी, आप बस मुझे ही तो बोलती हो, देवरानी जी को तो कभी भी नहीं बोलती हो, ना ही कभी खेत लेके जाती हो। और एक दिन मैं गई नहीं तो आप आके मुझे इतना सुना रही हो, ये तो गलत बात है। अरे वो छोटी बहू है, बाद में देर से आई है, घर के भी तो काम रहते हैं, खाना बनाती है, गाय भैंस को देखती है, उनका गोबर साफ करती है, बस तुझे सीधा सीधा उठ के खेत जाना रहता है, वो भी तुझसे नहीं होता। उसमें भी बोलेगी कि देवरानी क्यों नहीं गई। हाँ तो क्या हो गया माँ जी, जब देवरानी की शादी नहीं हुई थी तो क्या मैं काम नहीं करती थी? मैं भी घर के काम करती थी, फिर भी आप मुझे खेत लेके जाती थी ना, घर का सारा काम भी आप मुझसे करवाती थी और खेत भी लेके जाती थी। और फिर छोटी के लिए क्यों कि वो सिर्फ घर में रहे, घर के काम करे, खेत ना जाए। मैं भी नहीं जाऊंगी कल से, इतनी ठंड में मुझसे नहीं जाया जाता। हाँ कह देती हूँ। हाँ जैसे कि तू राजघराने से आई है ना, ठंडियों में तू अपने घर में खेत जाकर उड़द और मूंग उगाती थी, फिर यहाँ पर क्यों नाटक दिखा रही है? देखिए माँ जी, अब बहुत ज्यादा हो रहा है आपका, मेरे बाबा आपको तो बीच में लाइए ही मत। मैं आज से खेत नहीं जाऊंगी तो नहीं जाऊंगी, जिसको जो करना है कर ले। खेत तो मैं तभी जाऊंगी जब देवरानी साथ में जाएगी। बहुत हो गया, बहुत सुन लिया मैंने। अरे इतने सालों से सारे काम करते हुए आ रही हूँ, घर के भी बाहर के भी, फिर भी किसी को कोई कदर नहीं है मेरे काम की। ऊपर से सब मेरे को ही चार बातें सुनाते हैं। अरे तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या, क्यों घर में कलेश करने पे तुली हुई है? अरे थक के इंसान आया है वहां से, दो मिनट आराम करे फिर वापस जाना है, लेकिन तुम्हारे मारे तो कहीं आराम ही नहीं है। क्यों घर को बर्बाद करने में लगी हुई हो तुम दोनों की दोनों? माँ जी आप ये सब मुझे मत बताइए, मैंने आपके साथ कभी कुछ गलत नहीं किया है। आप आज तक जो मुझे कहती आई है मैंने बस वही किया है, घर का भी और बाहर का भी। अब देवरानी को बोलिए, आप उनको तो कुछ बोलती ही नहीं है। ये क्या इतनी देर से देवरानी देवरानी लगा रखा है, सब सुन रही हूँ मैं। सुन रही हूँ तो क्या कर लोगी? कोई तुम्हारी चोरी में बोल रही हूँ क्या? तुम्हें सुनाने के लिए ही बोल रही हूँ। अरे हिम्मत है तो मेरे सामने बोलो ना, पीठ पीछे क्यों शिकायत कर रही हो मेरी सास से मेरी? तुम्हारे सामने ही बोल रही हूँ, पीठ पीछे नहीं बोल रही हूँ। मैं पहले ही कह देती हूँ कि मैं नहीं जाऊंगी खेत तो नहीं जाऊंगी, एक ही शर्त में जाऊंगी जब तू जाएगी, समझी? अकेले नहीं खा लेती हूँ मैं।
मैं तो नहीं जाने वाली खेत, मैं इतने बड़े घर की लड़की हूँ, इतना सारा दहेज लेके आई हूँ। ये खेत काटने के लिए मैं दहेज लेके आई हूँ, हैं? दहेज लेके आई है तो हमको थोड़े ना दिया तूने, अपने कमरे में सब ठूस ठूस के भरा हुआ है। अपने माँ बाप के यहाँ से लाई है तो तेरा है ना, उससे हमको क्या मतलब? हमको क्या के लिए सुना रही है तू ताना? हाँ तो क्यों दूं? मेरा सामान मुझे दिया है मेरे माँ बाप ने, ना कि तुम लोगों को बांटने के लिए। मैं क्यों दूं किसी को? अपना सामान मैं अपने कमरे में ही रखूंगी ना, कि कहीं बाहर जाके रखूंगी। हाँ तो रख तेरे सामान तेरे कमरे में, पर फिर घर के भी तो काम बराबर कर। अपनी चीजें तो दी नहीं तूने, जो धौंस दिखा रही है कि मायके से ये दहेज लेके आई हूँ, दहेज लेके आई हूँ। चार फुटे बर्तन क्या देती है, उसी में उड़ी जा रही है। अरे मेरी शादी में तेरे से चार गुना ज्यादा बर्तन आए थे, लेकिन तेरे जैसी नहीं थी मैं अपने कमरे में लेके बैठ जाऊं। अरे मेरे आने के बाद दो दो नंदों की शादी हुई है और सारे बर्तन मेरी नंदों की शादी में चले गए, समझी? और यकीन नहीं हो रहा तो यही बैठी है सास, पूछ ले, जिंदा है अभी, पूछ ले कितना आया था मेरे मायके से। लेकिन तेरे जैसे तेवर मैंने कभी नहीं दिखा कि खेत नहीं जाऊंगी, ये नहीं करूंगी, वो नहीं करूंगी, दहेज लेकर आई हूँ। अरे दहेज के माथे कितने दिन खा लेगी, हैं? देखो बर्तन दिए तो क्या हुआ, खाना कौन दे रहा है तुझे? बताओ, एक आदमी को रहते रहते समझ में आ जाता है कि हमारे घर गृहस्थी कैसी है, हमें क्या करना चाहिए, हमारे घर में कितनी हैसियत है या नहीं है। लेकिन तुझे क्या, तुझे बस फरमाइश करनी है, तेल खत्म है, नमक खत्म है, दाल खत्म है, लाने वाला जाने, जहाँ से लाना हो लाए, नहीं लाएगा तो बोल देगी खाना कैसे बनाऊं घर में, घर में कुछ सामान ही नहीं है। और तो दूसरा ये पति, दोनों के दोनों भाई एक ही जैसे निकम्मे हैं। एक साल होने को आया है, एक रुपए घर में नहीं भेजा इनने, और बोल रहे हैं कि पचास हजार कमाते हैं महीने का। भगवान जाने ऐसा क्या करते हैं। अरे बस करो दोनों की दोनों, क्यों घर में कलेश कर रही हो? कोई सुनेगा तो क्या कहेगा, दोपहर में सोने का समय और इनके घर में महाभारत छिड़ी हुई है। नहीं माँ जी, आज फैसला होके ही रहेगा, ना आप कुछ देवरानी को बोलती हो और ना मुझे कुछ बोलने देती हो। अरे मुझे कैसे बोलेंगी, जिस कूलर की हवा में ये सोती है ना दोपहर में आकर, वो कूलर मेरे मायके से ही आया है। देख बहू, कूलर वूलर की तो धमकी देना मत मुझे। तू अकेली नहीं है जो अपने मायके से कूलर लेके आती है, लोग तो एसी लेके आते हैं, तू तो यह बस कूलर लेके आई है। तू ज्यादा शान पट्टी मत दिखा। अभी तक तो मैं तुझे कुछ कहती नहीं थी कि नहीं नहीं आई है, अभी घर में थोड़ा एडजस्ट होने दो, लेकिन तेरे देवर देख के तो लगता है कि बताना ही पड़ेगा तुझे। सुन, कल तू सुबह जल्दी खाना वाना बना देना और तू हमारे साथ खेत चलेगी और गोबर पानी बड़ी बहू करेगी, तो तुझे भी ज्यादा काम नहीं पड़ेगा और बड़ी बहू को भी ज्यादा काम नहीं पड़ेगा। तुम दोनों बराबर काम करोगी, घर का भी और बाहर का भी, तब अकल आएगी तुम दोनों की। काम चोरी करते करते मक्कार हो गई है दोनों की दोनों। अरे अभी किसी ने कहा कि चौथे दिन कभी पेट दुखेगा, कभी सर दुखेगा, कभी पैर दुखेगा, दूसरे के तेवर ही खत्म नहीं हो रहे। दहेज लेके आई हूँ, दहेज लेके आई हूँ, खा लेना अपने दहेज के माथे। जिस दिन खेत नहीं गए ना उस दिन रोटी नसीब नहीं होगी मुंह में। नहीं माँ जी, मैं तो खेत नहीं जाने वाली। अभी अपने मम्मी पापा को कॉल करती हूँ और यहाँ पर बुलाती हूँ कि आप लोग मेरे साथ क्या क्या कर रहे हैं। मैं यहाँ रहूंगी नहीं, चली जाऊंगी मैं अपने मायके। ओ हो हो हो, ये धमकी तो मुझे देना ही मत। अरे बड़े बड़े राजा रईस नहीं रखा पाए अपने बेटे को अपने घर में, तो तेरे बाप की क्या औकात है। ज्यादा उड़ मत, जमीन में रह। अब तू अपने मायके के लिए सिर्फ एक मेहमान है, समझी? शादी के बाद आज तक किसी का भी गुजारा मायके में नहीं हुआ है, जो तू मायके का दोस्त दिखा रही है। जब माँ बाप अपने बेटे को अपने पास रख लेते तो भला वो शादी क्यों करते?
वो की किसी अनजान के साथ भेजते अपनी लड़की को। अब यही तुम्हारी घर गृहस्थी है। रहन दो, बुचक कर चली जाओगी अपने मायके तो दो महीने बाद यहीं पर आओगी। अरे जब से मैं यहाँ शादी करके आई हूँ, दिन रात का पता ही नहीं चलता। दिन रात एक कर दिया मैंने इस गृहस्थी को बनाने में, और तुम दोनों दो होकर भी काम नहीं कर पा रही हो। जितना दिमाग काम चोरी करने में लगाती हो ना, उतना दिमाग काम में लगा रिया करो तो घर की हालत सुधर जाए। हैं, क्या करूं, दोनों के दोनों बेटे निकम्मे, वहाँ दारू पी के पड़े रहते होंगे कहीं ना कहीं, एक रुपया भी नहीं देते। और एक तुम दोनों हो, वहाँ खेत जाने के लिए बोलो तो कुछ काम ही नहीं करती हो तुम लोग। अरे अब अकेली बची मैं, अरे मैं कितना मरूं, कितना काम धाम करूं। अरे मेरी तो वैसे भी उम्र हो गई है, पता नहीं और कितनी सांसें बची है, उसमें भी तुम मुझे चैन से नहीं जीने देती हो। अरे मर जाऊंगी तो कौन खिलाएगा तुम्हें, कौन आएगा तुम्हें खिलाने। समझा रही हूँ, अभी भी समय, सुधर जाओ, अपनी अपनी घर गृहस्थी चेत लो, संभाल लो अगर खुश रहना चाहती हो तो। कल को अगर बच्चे होंगे तो क्या करोगे तुम दोनों? जिंदगी भर ऐसे ही गरीबी में काटना है या तुम्हें अच्छी खुशहाल जिंदगी जीनी है? ये तुम्हारे पास है। देखो, जानती हूँ कि ठंडी होती है, मुझे भी ठंड लगती है, तुम दोनों को भी ठंड लगती है, लेकिन क्या करूँ, गांव में ऐसा तो है नहीं कि बस हम दोनों ही काम करने जाते हैं। सबको देख ही रही हो तुम। और जी अपने बगल वाली है ना शर्मा जी, उनकी बहू को तो आए हुए सिर्फ चार दिन ही हुए हैं, वो पूरा दिन खेत में बैठी रहती है। क्यों? क्योंकि उसे समझ में आ गया है कि यही हमारी गृह गृहस्थी है, जो दुख सुख होगा वो इसी घर में होगा। बस मेरी ही किस्मत फूटी है, पता नहीं तुम दोनों को कब अकल आएगी और पता नहीं मैं कब चैन की जिंदगी जीऊंगी कि चलो मेरी दो दो बहुएं हैं, अब तो चैन की जिंदगी जी लूं। क्यों दोस्तों, गलत कहा क्या मैंने? अगर बहुएं ही अपने घर गृहस्थी नहीं संभालेगी तो सास है उनका कब तक साथ देगी? कितने दिन की जिंदगी बची रहती है सासों की। और सुख दुख का क्या, हर घर में सुख दुख होता है, कभी धूप कभी छाँव, कभी धूप कभी छाँव। ऐसे में हम अपना घर छोड़ के मायके तो नहीं जा सकते। जैसा कि मैं जानती हूँ कि शादी के बाद अपना घर ससुराल ही होता है, जो रूखी सूखी रोटी मिलेगी वो अपने ससुराल में ही मिलेगी, मायके में कभी किसी का गुजारा नहीं हुआ है। खैर, इन लोगों को अकल आएगी या नहीं, खैर आप बताइए, क्या मैं गलत कह रही हूँ? प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो हाय फ्रेंड्स, अगर आपको आज की हमारी कहानी अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं एक नए और प्यारे और मॉरल वीडियो में, तब तक के लिए राम राम। ऐसे ही आप हमें अपना सपोर्ट और प्यार देते रहिए, हम आपके लिए ऐसी अच्छी और मॉरल स्टोरी लाते रहेंगे।